Hello friends, welcome back. मैं हूं संजय और आप देख रहे हैं family health care YouTube channel. दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं एक बहुत ही फेमस औषधि हिमालय का सेप्टिलिन के बारे में। ये एक्चुअली बहुत ही ज़्यादा हिमालय की ये औषधि फेमस हुई थी। जैसे कि अगर हम बात करें कि हिमालय की औषधियों के बारे में, तो हिमालय का लिव 52 जो कि लीवर के लिए आती है और ये सेप्टिलिन, ये दोनों ही दवाइयाँ हिमालय को बहुत ही ज़्यादा फेमस की। तो उसी के बारे में हम लोग इस वीडियो के अंदर जानेंगे कि इसको हम कब ले सकते हैं, किन किन रोगों के लिए ले सकते हैं। तो ये एक्चुअली बहुत ही काम की दवा है, सभी लोगों को जानना चाहिए क्योंकि सभी लोगों को इसकी जरूरत पड़ सकती है। तो अगर आपको भी इसके बारे में जानना है तो प्लीज इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज इस चैनल को Subscribe कीजिए और Subscribe होते ही बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं नई वीडियो अपलोड करूं उसकी इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। क्योंकि मैं इस टाइप की बहुत सारी वीडियोस लेकर के आने वाला हूं जो आपके हेल्थ से रिलेटेड होगी, जो आपके जीवन को बिल्कुल सुखमय और खुशहाल बनाने में मदद करेगी। तो चलिए दोस्तों, हम बात करते हैं अपने मेन टॉपिक पर। तो आज का टॉपिक है हिमालय का सेप्टिलिन। ये टैबलेट में भी आता है और सिरप में भी आता है। जैसे लिव 52 टैबलेट में भी आता है और सिरप में आता है, तो बिल्कुल उसी तरीके से ये जो है टैबलेट में भी आता है और सिरप में भी आता है। बट दोनों का ही काम बिल्कुल बराबर ही होता है। दोनों के अंदर जो भी जड़ी बूटियां मिलाई जाती हैं, जो भी इनके इंग्रेडिएंट्स हैं, लगभग लगभग बराबर ही हैं। तो आप दोनों में से ही अपने सुविधा के अकॉर्डिंग जो चाहे ले सकते हैं। लेकिन अगर वहीं पर हम जल्द से जल्द प्रभाव की बात करें तो उसके लिए आपको सिरप लेना चाहिए। टैबलेट, चाहे कोई सा भी टैबलेट, प्रभाव में थोड़ा सा टाइम लगता है उसको अपना प्रभाव दिखाने में, लेकिन वहीं पर अगर कोई भी आप सिरप लेते हैं तो सिरप का प्रभाव आपके शरीर पर बहुत जल्द से जल्द दिखता है। तो आप अपने हिसाब से कोई सा भी ले सकते हैं। तो एक्चुअली इसके फायदे जानने से पहले हम इसके इंग्रेडिएंट्स के बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि जब हम इसके इंग्रेडिएंट्स के बारे में जान लेंगे तो इसके होने वाले फायदे के बारे में जब हम बात करेंगे तो वो एक्चुअल हमें बिलीव होने लग जाएगा कि यस, ये दवा कितनी कारगर है। तो अगर हम इसके इंग्रेडिएंट्स की बात करें तो इसके अंदर गुग्गुल, शंख भस्म, रसनादि क्वाथ, गिलोय, मंजिष्ठा, अमालकी, यष्टि मधु, सहजन, आंवला इत्यादि को मिला करके जो है ये औषधि बनाई जाती है। एक्चुअली इसको जो मार्केट में जो लोग सबसे ज्यादा लेते हैं, अक्सर वो लोग लेते हैं जिनको आए दिन सर्दी जुकाम बना रहता है, सर्दी जुकाम खांसी बना रहता है। एक्चुअली ये खास करके यूज भी इसीलिए होता है जिन लोगों को आए दिन मौसम बदलने पर एलर्जीज हो जाया करती हैं। ये एक्चुअली सभी प्रकार के इन्फेक्शंस को दूर करने वाली और एलर्जी को दूर करने वाली औषधि है और बहुत ही जबरदस्त ये काम करती है। जिन लोगों को मौसम बदलते ही तरह तरह की एलर्जीज वगैरह होने लग जाते हैं, तरह तरह के इन्फेक्शंस वगैरह होने लग जाते हैं, उनके लिए बहुत जबरदस्त औषधि है, तो उन्हें इसका सेवन जरूर करना चाहिए।
जिन लोगों को बार बार इन्फेक्शन हो जाया करता है, बार बार यानी कि कभी सर्दी, कभी जुकाम, कभी खांसी, आए दिन ये होता रहता है, तो एक्चुअली ये आपके इम्यूनिटी सिस्टम को इतना बूस्ट कर देता है कि ये मौसम बदलने पर ये जितने भी प्रकार के होने वाले जो छोटे मोटे रोग हैं ये आपको नहीं होगा। तो जिनकी इम्यूनिटी वीक है उन्हें इसका सेवन जरूर करना चाहिए। जिन लोगों के आंतों में इंफेक्शन हो जाया करते हैं, जैसे आंतों की सूजन होगी, टाइफाइड बार बार हो जाया करता है, काफी लोगों को ऐसी शिकायत रहती है कि उन्हें टाइफाइड हर साल हो जाया करता है, साल में दो बार हो जाया करता है। तो इस टाइप की जिनको भी प्रॉब्लम हुआ करती है, लीवर से रिलेटेड जिनको प्रॉब्लम हुआ करती है, उन्हें इसका सेवन जरूर करना चाहिए। और जिनको यूरिन इन्फेक्शन बार बार हो जाया करता है, यानी कि पेशाब के समय जलन या फिर पेशाब रुक रुक करके आना या फिर जो है पेनिस या योनि में खुजली वगैरह होना, इस टाइप की जिनको प्रॉब्लम है उन्हें इसका सेवन जरूर करना चाहिए। यह आपके श्वसन तंत्र को मजबूत भी करने का काम करता है, यानी कि जिन लोगों को सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, सांस लेने में सीने वगैरह में किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम है, जकड़न वगैरह रहता है, तो उन लोगों को भी इसका सेवन जरूर करना चाहिए। स्किन में होने वाले किसी भी प्रकार की एलर्जी से अगर आप परेशान रहते हैं, मौसम बदलते हुए स्किन में एलर्जी हो जाया करती है, सर्दियों में स्किन में एलर्जी हो जाया करती है, या फिर बहुत ही ज्यादा गर्मी की वजह से स्किन में एलर्जी हो जाया करती है, तो उस कंडीशन में भी ये बहुत ही ज्यादा फायदेमंद होता है। इसके अंदर मुलेठी होने की वजह से ये आपके व्हाइट ब्लड सेल्स को बढ़ाने का भी काम करता है। गुग्गुल होने की वजह से इसका पावर बहुत ही ज्यादा बढ़ जाता है, जिसकी वजह से ये दर्दनाशक भी होता है। तो जिनको बॉडी में दर्द वगैरह रहता है, जोड़ों में पेन वगैरह रहता है, तो उसमें भी ये काफी लाभदायक होता है। गले की खराश वगैरह से अगर आप हमेशा परेशान रहते हैं तो उसमें भी बहुत ही अच्छा लाभ दिखाता है। या एंटीबायोटिक और एंटीऑक्सीडेंट होता है। या किसी भी प्रकार के सूजन को कम करने का काम करता है, चाहे आपके बॉडी में किसी भी प्रकार की सूजन हो, चाहे गले में सूजन हो, किसी भी प्रकार की सूजन अगर है आपके बॉडी में तो ये सारे सूजन को कम करने का भी काम करता है। अगर आप पुराने से पुराने बुखार से परेशान हैं, यानी कि हमेशा आपको बुखार बना रहता है, जब आप दवा लेते हैं तो बुखार उतरता है लेकिन कुछ टाइम बाद फिर जो है आ जाया करता है, तो उस कंडीशन में अगर आप कोई भी दवा चला रहे हैं तो दवा को चला सकते हैं, साथ में अगर इसको भी लेते रहते हैं तो किसी भी बुखार को जो है जड़ से खत्म करने का काम करता है। तो बुखार में भी आप इसको ले सकते हैं, जबरदस्त लाभ दिखाता है। अगर आपने किसी भी प्रकार का ऑपरेशन कराया हुआ है तो उस कंडीशन में इसका सेवन करना चाहिए, बहुत जल्द से जल्द ये रिकवरी करने का काम करता है। शरीर में फोड़ा फुंसी की वजह से काफी बच्चे परेशान रहते हैं, काफी लोग परेशान रहते हैं, काफी मुहासों वगैरह की वजह से लोग परेशान रहते हैं। तो इस टाइप की अगर प्रॉब्लम है, कोई जख्म हो गया है, वो सही नहीं हो रहा है, तो उस कंडीशन में भी इसका सेवन करेंगे तो बहुत ही अच्छा लाभ देखने को मिलता है। तो दोस्तों ये सारे थे फायदे, तो बहुत ही काम का ये जो है औषधि है, आप इसका सेवन कर सकते हैं। और अगर हम इसके डोज की बात करें तो जिनकी एज 12 साल से ऊपर ऊपर की है वो लोग दो दो टैबलेट, इसमें अगर टैबलेट लेते हैं तो दो दो टैबलेट जो है सुबह शाम खाने के आधे घंटे बाद आप इसका सेवन कर सकते हैं। और अगर आप सिरप लेते हैं तो 2 से 3 चम्मच जो है दोनों टाइम यानी कि सुबह और शाम खाने के बाद जो है इसका सेवन करना है, जबरदस्त लाभ इसका दिखेगा। और 10-12 साल से कम की एज अगर है तो उस कंडीशन में एक एक टैबलेट सुबह शाम दिया जा सकता है और या फिर एक से डेढ़ चम्मच जो है सिरप दिया जा सकता है। दोनों में से कोई भी आप इसका सेवन कर सकते हैं, किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं है। दोनों में ही यानी कि सिरप लेना है तो आप सिरप ले सकते हैं और अगर टैबलेट लेना है तो टैबलेट ले सकते हैं। ये जबरदस्त असर दिखाएगा। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आया होगा कि ये हिमालय का सेप्टिलिन क्या-क्या काम करता है, किन-किन लोगों को लेना चाहिए। एक्चुअली ये सभी लोगों के लिए काफी असरदार दवा है। जो लोग भी इस प्रॉब्लम से परेशान रहते हैं, जिन लोगों की भी इम्यूनिटी वीक है, उन्हें इसका सेवन जरूर करना चाहिए, जबरदस्त लाभ दिखने को मिलता है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आया होगा। अगर फिर भी कोई भी कंफ्यूजन है तो प्लीज कमेंट कीजिए, मैं उसका जवाब देने की कोशिश करूंगा। और दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट में बताएं। अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज इस चैनल को Subscribe कीजिए और Subscribe होते ही बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं नई वीडियो अपलोड करूं उसकी इंफॉर्मेशन आपको मिलती रहे। क्योंकि मैं इस टाइप की बहुत सारी वीडियोज लेकर के आने वाला हूं जो आपके हेल्थ से रिलेटेड होगी, जो आपके जीवन को बिल्कुल सुखमय और खुशहाल बनाने में मदद करेगी। तो दोस्तों इस वीडियो तक इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छी जानकारी के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, खुशहाल रहिए और दवाओं से मुक्त होने के लिए इस चैनल के साथ बने रहिए, क्योंकि मेरा मानना है कि स्वस्थ शरीर में ही सुंदर मन का वास होता है। तब तक के लिए, तब तक के लिए thank you, have a nice day, bye bye.